प्राप्ट जानकारी के अनुसार जिस कोरोना वाइरस ने विश्व को हरा कर रख दिया ऐसा कोई समर्ध देश नहीं बचा जो कोरोना जैसी घातक वाइरस के प्रकोप से होने वाली जन्हानी से पीडित ना हो अमेरिका इतली आदी देशों में हजारों की संख्या में लोग काल के गाल में समा चुके हैं वही हमारे देश की जनताने भी तहे दिल से अपने प्रधान मंत्री जी के निर्देश का इमानदारी से निर्वहन करते हुए लोगडाउन में पूरा सहयोग किया ऐसे ही मतुरा के थाना मगोरा के कसबा सौप के नैनू पट्टी से गाउं अख्खा के दो लाल सामने आये एक एफोस में पुष्ट वर्षा करने वालों में थे तो दूसरे पीजी आई लक्नव में कोरोना वाइरस से लड़ने में अपनी अपनी भूमे का निभा रहे हैं देश के डॉक्टर नस सफाई कर्मचारी के अलावा पुलिस बल सभी ने अपनी जान की परवा न करते हुए जिस जिन्दादिली से कोरोना जैसे घातक वाइरस से देश की जनता को बचाने का कार्या किया है वह वाकई काबिले तारीफ है हम देश वासी ऐसे कोरोना योधाओं का हृदे से नमन करते हैं साथ देश की तीनों से नाव में एक जुट होकर कोरोना से अपनी जान की परवाना करते हुए स्वास्थ्य कर्मी पुलिस कर्मियों वा सफाय कर्मियों सम्मान में बैंड की धून बजाकर और आसमान से हेलिकॉप्टर हवाई फाइटर से पुश्प वर्षा करने वालों में थाना मगोरा नैनू पटी के गाउं अख्खा से अमित चौधरी सनौफ श्री शेर सिंग को पुष्ट वर्षा करने का मौका मिला मास्टर बिनोज सिंग निवासी नगला अख्खा ने बताया कि मोहन सिंग कुत्र शेर सिंग पीजी आई लगनों में नर्सिंग आफिसर की पोस्ट पत कार्यरत हैं और वह कोरोना वाइरस से लड़ने में अपनी जान की परवाना करते हुए देश सेवा कर रहे हैं उधर अमित चौधरी पुष्ट वर्षा करने वाले योधाओं में लगे हुए हैं वह अनुकर्णी यह हैं जिस देश की तीनों से नाव ने अपने देश के कोरोन से लड़ने वाले योधाओं को जिस तरह से सम्मान दिया उसे देखते हुए तीनों से नाव जल्थल वायू के जवानों ने डॉक्टर सफाई कर्मी पुलिस कर्मियों पर पुष्ट वर्षा कर उनका होसला बढ़ाया ऐसे सभी योधाओं को एवीपी भारत म्यूज नमन क करते हुए कहा कि देश के योधा वंदनीय है रिपोर्ट चौधरी वीरपाल सिंग एवीपी भारत म्यूज